ग्रीन वैली घाटीवाला Pinjore में तीन दिनों से पीने के पानी की आपूर्ति बंद, लोगों में मचा हाहाकार। लोग पहुंचे आप नेता बलवान ठाकुर के निवास स्थान पर। धर्मपुर कॉलोनी के ग्रीन वैली घाटीवाला के लोग पिछले तीन दिनों से पीने के पानी की एक एक बूंद को तरस रहे हैं। यहाँ घाटीवाला में पीने के पानी की सप्लाई बंद पड़ी है। पानी की नियमित सप्लाई न होने के कारण लोगों ने आप पार्टी नेता बलवान ठाकुर को सारी समस्याओं के बारे में बताया कि पिछले तीन दिनों से पीने के पानी की सप्लाई बंद है और विभाग ने पानी के टैंकर तक नहीं पहुंचाए हैं। लोगों ने आप नेता बलवान ठाकुर से इस समस्या के हल निकालने की मांग की तो आप पार्टी के अंबाला लोकसभा क्षेत्र के सचिव बलवान ठाकुर ने अपने घर की पानी की मोटर चलाकर लोगों को पीने के पानी की आपूर्ति करवाई। सचिव बलवान ठाकुर ने जन स्वास्थ्य विभाग को चेतावनी देते हुए कहा कि अब तो विभाग के खिलाफ रोष प्रदर्शन करना पड़ेगा, क्योंकि विभाग का कोई अधिकारी फ़ोन नहीं उठाता, लेकिन विभाग ने इस समस्या का हल भी नहीं किया। लोगों को मजबूरी में पानी के टैंकर मंगवाने पड़ रहे हैं। आप पार्टी के अंबाला सचिव बलवान ठाकुर ने कहा कि ग्रीन वैली घाटीवाला में अमृत योजना के तहत पानी देने का प्लान भी पिछले तीन साल से फेल हो चुका है। अभी तक किसी घर में पानी नहीं पहुंचा है। जो पुराने पाइप थे टूट गए हैं। लोगों में पीने के पानी को लेकर हाहाकार मचा हुआ है। लोग परेशान हैं और लोग अब पानी के लिए सड़कों पर उतरने के लिए मजबूर होंगे। यहाँ पर आप नेता स्वर्णपाल सिंह, हसनैन, अंजू भौरिया, सुभाष अन्य लोग पीने के पानी के लिए तरस रहे हैं और उन्होंने अपनी समस्याएं आप नेताओं के समक्ष रखी थी।